नमस्कार आप देख रहे हैं हर्याना न्यूज एक्स्प्रेस और मैं हूँ आके साथ चवी आईए रुख करते हैं इस वक्त की बड़ी ख़बर क्यों आदू आपनी पार्टी से फरिदाबाद के चनाव प्रभारी डॉक्र अशोक तवर ने फरिदाबाद में अलग अलग जगहों पर कई जनसभाओं को संबुद्धित किया और लकातार आपनी पार्टी को मजबूत करते हुए इसी कड़ी में वल्लबगर के सेक्टर 62 अश्याना में ज जनसभाओं को संबुद्धित करते हुए डॉक्र अशोक तवर ने आने वाले लिगम चुनाव ने आमापनी पार्टी की कून पहुम सजीत कदावा कि इस मौके पर उनके साथ फरिदाबार जिलेर से आमापनी पार्टी के तमाम पदारी कारी मौजूद रहें वहीं जनसभ जनसभाद की पार्टी नहीं बल्कि बड़े-बड़े उध्योग पत्य और वैपारियों की पार्टी है अशोक तवर ने मीडिया से बाचीत करते हुए कहा कि आने वाले निगम चुनावों में परिदाबाद इसे 45 स्मोचों पर आमापनी पार्टी के पत्याशी चुनाव क आने की बात कहीं निगम की चुनाव को लेकर ऊशोक तवर ने कहा किभाथी चंटावती है इसनिए तो वे पहले सत्पंची की चनव प्लेज करवा रही थी और अब निगम की चुनाव भी देली से इकना रही है और लोगों को पार्टी से जुड़ने के लिए एक नंबर भी दिया है जिस पर लोग मिस्कॉल करके हम आदनी पार्टी से जुड़ सकते हैं तो वहीं डॉक्टर अशोक तवर ने लोगों से भी अपील करते हुए कहा है कि जादा से जादा लोग इस नंबर पर हम इस कॉल कराम आदनी पार्टी से जुड़ें वल्लक कर से हमारे जमबाता था प्रिकास ओहल्डियान की रिपोर्ट तवर साब लगातार आज फरीदवाद में जन लोगों को समोदित करते हुए नजर आ रहे हैं क्योंकि चुनाव निगमका है तो ऐसे मैं किस तरगी की तयारिया नजर आ रही है आज सुबह दिली के बॉर्टर से हमने शुरू किया था वार नंबर 27 वार नंबर 4 वार नंबर 44 और भी कुछ जगे हम लोग गए हैं और वहां से लेकर के यहां पर देखें तो बहुत लोगों के अंदर उत्सा है और उत्सा के कारण है एक तरफ जहां आम आदमी पाटी और अर्विंद केजरिवाल जी की नित्कियों में विश्वास है वहीं और लोगों से विश्वास हट चुका है और लोगों की जो कारिय शहली है लोगों को वाइधा करके मुकर जाना विश्वास गात जिस तरीके से करना यहां लोग बैठे हैं राशन कार्ड कारती है करीबًا 90% लोगों के राशन कार्ड कट के हैं आज भी लोग इस तरह के जो सरकारी सुज़ाएं हैं उसके उपर आश्रित हैं यहां आश्याना एक स्कीम थी करीबन आजार से उपर लोगों को उन्होंने छोटे-छोटे फ्लेट दिये तीन तीन लाग रुपे उसके उपर इंटरस लगा करके तीन ओर बना दिये तो आश्य चार, बेरोजगारी, महंगाई, कानून वरस्ता चर्मराती भी दिख रही है और बुनियादी सुज़ाएं तो आप देख रहे हैं कि फरिदाबाद का बहुत बुरा हाल है इतना बुरा हाल है कि हरियाना का कोई डिस्टिक ऐसा नहीं होगा जहां इतने बधाली होगी सड़ आज तक बनीनी, गलियों में जल भराओ, सिवरेज का पानी पीने के पानी के साथ मिक्स हो करके आता है ऐसी स्तिती है और कूडे कचरे के जगे जगे खड़े हैं उस पर गव माता वो खाने पर मजबूर है जगे जगे आग लगाई हुई है ना हवा ठीक है ना पानी ठीक ह और ना यहां का जो है माहुल ठीक है तो इसको बदलने के लिए मैं समझता हूँ कि लोग जाड़ू उठाएंगे और बदलाओ की शुरुआत करेंगे आज रेखा जी ने ये प्रोग्राम किया है मैं उनका और उनके तमाम सहीयोगियों का धन्यवाद करता हूँ और साथ सा अब्यान पूरे अरियाना में कल से लॉंच हुआ आज विदान सबाओं में उसकी शुरुवात हुई है तो हमने सब को बताया उसके अभी अपने मेंबर्शिप सांकेतिक तोर पे शुरू करी है और सारे सातियों से आवान किया है कि सब लोग जाया जाके हर घर को टच करें और फरिदाबाद अपने टार्गेट से ज्यादा आगे बढ़ करके आए यह मेरी उनसे गुजारिश रहेगी दस लाग मेंबर हम बनाएंगे अगले एक महीने के अंदर एक महीना अट-दस अपरेल तक यह पूरी ड्राइव चलेगी पूरे अर्याना के अंदर और जो पार सबसे वाडबन दिखी जो नहीं लिश्ट है वह भी तैयार नहीं कि लिए तो चाहती ही नहीं है तो आप बिल्कुल ठीक करें कि बीजेपी नहीं चाहती हम भी कह रहे हैं बीजेपी अगर चाहती तो डेड़ पोने दो साल होगे चुनाओं को लेट करते हुए क्यों डर रह साल अभी अभी लेट उन्होंने किया और यहाल मैं समझता हूं कि आदा बिमारी का करण वह यहां के आबाव वाई जिसको जब तक ठीक नहीं किया जाएगा तो होगा जहां तक चुनाओं लेट करवाने की बात है मैं समस्ताओं की समय आएगा हम भी प्रेशर बनाएंगे और भरजी जनता पार्टी को चुनाओं करवाने पड़ेंगे हम आदमी पार्टी तेयार है चाए गुरगावा हो फरीदाबाद हो मानेसर हो या और पाली का नगर परिशत चुनाओं और यहीं से जो है हम आदमी प हो रहता और वो अच्छे काम करें तो भला होगा हुगा। जैशा keen है ऐसा होगा मैं अब कहें थी हम나대 сама कर देती लेकिन दिन डिलिंगी तरह है और पंजाब की से विश्थर उख कर देंगे बिस्तर गोल गोल नहीं है पता नहीं कि लोग कैसा रोल बनाएंगे उसका क्योंकि आपने देखा जब दिल्ली में सरकार आई आम आद्वी पार्टी की तो सतर में से केवल तीन छोड़े थे पंजाब में अभी 117 में से 92 लोगों को जिता करके भेजा है और मुझे लगता है लक्ष हमारा आम आद्वी पार्टी की 75 जो यह कहते थे उसके वो तो यह कर नहीं पाए लेकिन हम यह करें कि हमारे 85 से लेकर के 90 सीट के बीच में हरियाना के लोग जिताएंगे क्योंकि उनको पता है कि यह पार्टी पढ़ने लिखने वालों की पार्टी है इसको डिस्टिंक्शन के साथ जिताने का काम करना है 90 परसेंट से तो कम जेंगे ही नहीं अब जाए नहीं हम तो अकेले लड़ेंगे और गटबंदन के लायक कौन है हमारे सारे चोरों के खिलाब ड़केतों के खिलाफ लड़ाई है तो ऐसे चोर ड़केत जिन्होंने ब्रिष्टाचार किया लोगों के साथ बहिमानी करी लोगों को बार-बार बरगलाने और लोगे लगाता आए Sophia कि अपने अपने लिए मैदान में हैं और बहुत से लोग अपने अपने लिए मैदान में हैं आम आदमी पार्टी इनके लिए मैदान में तो जो इनके साथ होगा हो वह मजबूत होगा धने हमारे फेस्बुक पेज को लाइक फॉलो और शेर करें साथ ही यूट्यूब चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और ताजा खबरों के लिए बैल आइकॉन को दबाना न भूले